Hello everybody, in this video I will solve the some question of ratio and proportional. यानी कि आज के वीडियो में हम अनुपात और समानुपात के कुछ क्वेश्चनों को सॉल्व करेंगे। अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही बेल नोटिफिकेशन का बटन भी दबाइए, जिससे कि आपको आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। अब हम फर्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखिए, तीन सौ चालीस रुपये को ए कॉमा बी तथा सी में इस प्रकार बांटें कि ए तथा बी के हिस्सों का अनुपात वन Ratio टू हो तथा बी एवं सी के अनुपात थ्री Ratio फोर हो। क्वेश्चन में आपके पास कुल रुपये हैं तीन सौ चालीस। आपको इस रुपये को तीन लोगों में बांटना है, ए तथा बी तथा सी में। जब आपने इस रुपये को बांटा तो फर्स्ट बार आपको अनुपात मिला है ए तथा बी का वन Ratio टू का, और सेकेंड बार जो आपको अनुपात मिला है बी तथा सी का थ्री Ratio फोर का। अब फर्स्ट और सेकेंड में बी का अनुपात कॉमन है। अब बी का अनुपात कॉमन है तो हमको अनुपात को सेम करना है, इसलिए जो फर्स्ट वाले अनुपात में आपको बी की वैल्यू मिली है उसको हम सेकेंड वाले अनुपात से मल्टीप्लाई करते हैं और देखते हैं क्या मिलता है। जब हमने टू से थ्री Ratio फोर को मल्टीप्लाई करेंगे तो हमको मिल जाएगा सिक्स Ratio एट। अब हम सेकेंड वाले में जो बी की वैल्यू है उसको फर्स्ट वाले अनुपात से मल्टीप्लाई करते हैं तो देखते हैं हमको क्या मिलता है। अगर थ्री से हमने वन Ratio टू को मल्टीप्लाई किया तो हमको मिल जाएगा थ्री Ratio सिक्स, यानी बी की वैल्यू हमारी अब कॉमन आ गई है। ए का अनुपात आ गया हमारा थ्री और बी का अनुपात आ गया सिक्स और सी का अनुपात आ गया एट। I hope आपके समझ में यहाँ तक आ रहा होगा। अब हमें यहाँ से यह पता लग गया जो हमारे पास तीन सौ चालीस रुपये थे उसको हमने ए तथा बी तथा सी में इस Ratio में बांटा है। माना ए को थ्री एक्स रुपये मिले प्लस बी को सिक्स एक्स रुपये मिले और सी को एट एक्स रुपये मिले, तो टोटल रुपये कितने थे हमारे तीन सौ चालीस। अब हम इन सबको सम करते हैं, आठ से चौदह, चौदह तीन सत्रह एक्स हमको मिल जाएगा, तो तीन सौ चालीस ऐसी रहेगा, तो एक्स is equal to तीन सौ चालीस बट्टे सत्रह, यानी हमको मिल जाएगा एक्स की वैल्यू ट्वेंटी। हमने ए का हिस्से को कितना माना था थ्री एक्स, अब एक्स की वैल्यू ट्वेंटी आ गई तो तीन गुणा ट्वेंटी यानी ए को सिक्सटी रुपीज़ मिले। अब बी को कितना मिला सिक्स गुणा एक्स यानी छः गुणा बीस यानी एक सौ बीस रुपये बी को मिले। अब देखो सी को हमने क्या माना था एट एक्स यानी एट गुणा ट्वेंटी यानी सी को एक सौ साठ रुपये मिले। I hope आपके समझ में आ रहा होगा। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड देखिए, रमेश और सुरेश की आज की उम्र नाइन Ratio फोर के अनुपात में है, तो सात वर्ष बाद यही अनुपात फाइव Ratio थ्री होगा। आज की रमेश की उम्र कितने वर्ष में तो आज की रमेश की उम्र कितने वर्ष होगी? क्वेश्चन में आपके पास चार ऑप्शन है, तो आप अपना आंसर कमेंट करके बताओ। मैं इस क्वेश्चन को सॉल्व कर रहा हूँ। क्वेश्चन में आपको दिया है रमेश और सुरेश की आज की उम्र का अनुपात, यानी वर्तमान उम्र, आज की उम्र मीन्स वर्तमान उम्र का अनुपात है नाइन Ratio फोर। सात वर्ष बाद यही अनुपात कितना हो जा रहा है? Five ratio three. अब माना रमेश की वर्तमान आयु नाइन एक्स है और सुरेश की वर्तमान आयु फोर एक्स है, तो सात वर्ष बाद हम इसमें दोनों की आयु में सेवन ऐड कर देंगे। जब हमने इन दोनों की आयु में सेवन ऐड किया तो हमको क्या मिला? Nine x plus seven, four x plus seven. और सेवन ऐड करने के बाद जो इनकी आयु का अनुपात हो रहा है वो कितना हो रहा है? Five ratio three. अनुपात को हम बट्टे में भी लिख सकते हैं, यानी अगर नाइन Ratio फोर है तो हम इसको लिखेंगे नाइन बट्टे फोर। अब हम इसे आगे को सॉल्व करते हैं और देखते हैं क्या मिलता है। ये हो जाएगा three multiply nine x plus seven is equal to five multiply four x plus seven. अब हम थ्री को नाइन एक्स से मल्टीप्लाई करते हैं तो हमको मिल जाएगा ट्वेंटी सेवन एक्स और प्लस ट्वेंटी वन, ये मिल जाएगा हमको twenty x plus thirty five. अब हम एक्स एक्स वाले टर्म को एक साइड लिखते हैं और विदाउट एक्स वाले को एक साइड लिखते हैं। ट्वेंटी सेवन एक्स को हम यहीं पर लिखते हैं और ट्वेंटी एक्स हमारे राइट साइड है, इसको हम राइट से लेफ्ट लेके आते हैं तो ये किसमें आ जाएगा? Minus twenty x. Thirty five हमारी अपनी जगह पे रहेगा और ट्वेंटी वन को हम लेफ्ट से राइट ले जाते हैं तो हमको ये मिलेगा माइनस में। ट्वेंटी सेवन एक्स से ट्वेंटी एक्स को घटाते हैं तो हमको मिल जाएगा सेवन एक्स। थर्टी फाइव में से ट्वेंटी वन को घटाते हैं तो हमको मिल जाएगा फोर्टीन। तो एक्स is equal to आ जाएगा फोर्टी बाई सेवन यानी टू। जब x की वैल्यू टू आ गई तो रमेश की वर्तमान आयु हमने कितनी मानी थी? Nine x. तो नाइन एक्स में हम नाइन तो ऐसी रहेगा, x की जगह पर क्या रख देंगे? टू, यानी नाइन मल्टीप्लाई टू यानी एटीन वर्ष रमेश की वर्तमान आयु होगी। अगर सुरेश की पूछता तो फोर गुणा टू यानी एट वर्ष। I think आपकी समझ में आ रहा होगा। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एक फर्म में मुर्गियों, सुअरों तथा घोड़ों का अनुपात ten ratio two ratio three है। यदि फर्म में 120 मुर्गियां हो तो फर्म में घोड़ों की संख्या है। क्वेश्चन में आपके पास फाइव ऑप्शन है, तो आप अपना आंसर कमेंट करके बताओ। क्वेश्चन में आपको दिया है मुर्गियों, सुअरों और घोड़ों की संख्या का अनुपात ten ratio two ratio three और क्वेश्चन में आपसे पूछा है घोड़ों की संख्या, तो घोड़ों की संख्या is equal to हो जाएगा मुर्गियों की संख्या और मुर्गियों का अनुपात से हम इसको डिवाइड करेंगे और घोड़ों की संख्या के अनुपात से हम इसे मल्टीप्लाई कर देंगे। जीरो से जीरो कट जाएगा तो हमारे पास बचेगा ट्वेल्व गुणा थ्री यानी थर्टी सिक्स घोड़ों की संख्या हो जाएगी। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। तो thanks for watching this video.